नमस्कार दोस्तों, welcome you all again to the most comprehensive and to the point lecture series on INDIAN ECONOMY। दोस्तों, आज के इस लेक्चर में हम तीन टर्मिनोलॉजीज को समझने की कोशिश करेंगे, या आप यूं समझ सकते हो कि हम तीन कॉन्सेप्ट्स को समझने की कोशिश करेंगे। सबसे पहला कॉन्सेप्ट, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हो, हम समझने की कोशिश करेंगे अबाउट the phillips curve. देखने की कोशिश करेंगे कि ये कर्व किस तरीके से हमें रिलेशनशिप शो करता है between the inflation and unemployment. Second terminology related to the Phillips curve, मगर उसके बिल्कुल विपरीत हम बात करने की कोशिश करेंगे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और क्रूशियल कॉन्सेप्ट के बारे में, जिसको आप सब stagflation के नाम से जानते हो। इस stagflation का क्या मतलब होता है, कैसे दो शब्दों से मिलकर बना है, कैसे phillips curve से अलग है, इससे समझने और देखने की कोशिश करेंगे। थर्ड जो हम कॉन्सेप्ट की बात करने वाले हैं, उस कॉन्सेप्ट का नाम है NAIRU। ये NAIRU एक बहुत ही ट्रिकी कॉन्सेप्ट है जिसको मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा। इस NAIRU का जो फुल फॉर्म है वो भी बहुत बड़ा है, जो अपने आप में ट्रिकी है। सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि NAIRU का फुल फॉर्म होता है non accelerating inflation rate of unemployment. आपको ये अभी बहुत टिपिकल चीज लग रही होगी, बट बिलीव मी, इस लेक्चर को खत्म करने के बाद दोस्तों आप इन तीनों ही टर्मिनोलॉजीज या कॉन्सेप्ट से वेल वर्स्ड हो जाओगे and you would be able to answer any question whether for UPSC prelims और फॉर यूपीएससी मेंस। चलिए सबसे पहले बात करते हैं phillips curve के बारे में। Phillips curve बेसिकली हमें बताता है कि there is an inverse relationship. अब इनवर्स रिलेशनशिप का मतलब क्या होता है? इनवर्स रिलेशनशिप का मतलब होता है, अगर मैं फॉर्मूले से बताना चाहूं तो कुछ इस तरीके से। इसका मतलब यह है कि जब भी इस फॉर्मूले के बिहाफ पे अगर हम देखेंगे तो जब भी ए बढ़ेगा दोस्तों, बी हमेशा कम होगा, या इसका उल्टा कि जब भी ए कम होगा बी बढ़ जाएगा। ये होती है इनवर्स रिलेशनशिप। और इंडियन सोसाइटी में इसको आप ऐसा समझ सकते हो कि जब भी बच्चे डिसीजन लेते हैं तो पेरेंट्स अलग चलते हैं, तो उस एग्जाम्पल से भी आप इसको याद रख सकते हो, राइट। तो ये तो आपने समझ लिया कि इनवर्स रिलेशनशिप क्या होती है। अब क्योंकि हम पढ़ रहे हैं phillips curve, तो phillips curve हमें बताता है कि इन्फ्लेशन और अनएम्प्लॉयमेंट के बीच में ये इनवर्स रिलेशनशिप होती है, मतलब कि I is for inflation और U is for unemployment. तो इस तरीके का ये फॉर्मूला बन जाएगा। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि जब भी मैं इन्फ्लेशन जो कि वाई एक्सिस को रिप्रेजेंट कर रहा है और अनएम्प्लॉयमेंट जो एक्स एक्सिस को रिप्रेजेंट कर रहा है, जब भी मैं इन्फ्लेशन को बढ़ाऊंगा ये देखने में आएगा कि अनएम्प्लॉयमेंट कम हो जाएगी, बिल्कुल इसके विपरीत जब भी मैं देखूंगा कि मैं इन्फ्लेशन को कम कर रहा हूं तो देखने में आएगा कि अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ जाएगी। अनएम्प्लॉयमेंट मतलब बेरोजगारी, राइट, ये तो आप जानते ही हो। और इन्फ्लेशन का क्या मतलब होता है ये भी आप बहुत अच्छे से जानते हो, that is general increase in prices of goods and services. ये तो बहुत ही आसान सा कॉन्सेप्ट है। एक बार इसको और समझने की कोशिश करते हैं इस फिगर से। पहला, इसमें आपको यह दिखाने की कोशिश की है कि इन्फ्लेशन जैसे जैसे बढ़ रहा है दोस्तों, आप ध्यान से देखो अनएम्प्लॉयमेंट रेट जो है वो कम हो रहा है, मतलब कि यहां पे आ गया। लेट सपोजेडली मैं मान के चलता हूं कि हमारा इन्फ्लेशन रेट इस फर्स्ट केस में कुछ टेन परसेंट का है, तो यहां पे आप देख सकते हो कि हमारा जो अनएम्प्लॉयमेंट है ये इतना है, इसको मैं मान लेता हूं टू परसेंट सपोजेडली, अभी हम समझ रहे हैं। मगर इस सेकंड केस को देखने की कोशिश करो, यहां पे ये जो वाई एक्सिस है देखो हमारा इन्फ्लेशन कहां पे आ गया, यहां तक आ गया, नीचे सिर्फ इतना सा इन्फ्लेशन बचा है। तो मैं मान लेता हूं कि टू परसेंट इन्फ्लेशन आ गया। तो अब जस्ट इसका उल्टा देखो कि हमारा अनएम्प्लॉयमेंट कितना हो गया दोस्तों, समझ में आ रही है आपको बात। अब हमारा अनएम्प्लॉयमेंट जो है वो टेन परसेंट हो गया। मतलब कि फर्स्ट केस में जब हमने इन्फ्लेशन बढ़ाने की कोशिश करी या इन्फ्लेशन बढ़ा दिया टू टेन परसेंट, तो हमारी अनएम्प्लॉयमेंट कितनी हो गई, सिर्फ दो परसेंट। मगर जैसे ही मैंने इन्फ्लेशन को सेकंड केस में टू परसेंट पे लाने की कोशिश करी, हमारा अनएम्प्लॉयमेंट कितना बढ़ गया, मतलब बेरोजगारी कितनी बढ़ गई, दस परसेंट। यही चीज बोलता है phillips curve. अब दोस्तों यहां पे मैं आपको थोड़ा सा कॉन्सेप्चुअल लेवल पे समझाने की कोशिश करता हूं कि ये चीज ऐसे कैसे चलती है। देखो अब यहां पे इन्फ्लेशन का मतलब क्या होता है ये तो मैंने आपको समझा दिया, मगर आपको यहां पे यह समझना चाहिए कि इन्फ्लेशन मार्केट में कैसे आता है। इन्फ्लेशन मार्केट में आता है on the basis of money supply. जब भी दोस्तों मार्केट में मनी सप्लाई बढ़ता है, मार्केट में इन्फ्लेशन बढ़ जाता है, जो कि हम बोलते हैं ना too much money is chasing too few goods. मैं यहां पे आपके लिए लिख भी देता हूं, टू मच मनी मतलब कि बहुत ज्यादा पैसा is chasing too few goods, मतलब बहुत ज्यादा पैसा बहुत कम गुड्स को चेज कर रहा है। जब ऐसा होगा तो क्या होगा, चीजों के प्राइसेस बढ़ जाएंगे और इसी को इन्फ्लेशन कहा जाता है। अब दोस्तों आप ये सोचो कि इन्फ्लेशन बढ़ना, मनी सप्लाई बढ़ना, ऐसा होगा क्यों? ये जब होगा जब आपके यहाँ पे बहुत अच्छी अच्छी चीजें चल रही हैं, मतलब कि आपके यहाँ पे एम्प्लॉयमेंट लोगों को बहुत मिल रही है, लोगों को एम्प्लॉयमेंट मिल रही है, इसका मतलब उनको वेजेस मिल रही होंगी या बहुत लोगों की वेजेस हाइक हो रही होंगी। वेजेस मिल रही हैं, इसका मतलब उन लोगों का कंजम्पशन बढ़ रहा होगा। कंजम्पशन बढ़ रहा है, इसका मतलब वो इन दी एंड क्या बढ़ा रहे हैं, डिमांड बढ़ा रहे हैं। तो इन सब तरीकों से देखा जा सकता है कि जब ये सारी चीजें होंगी तो हमारा मार्केट बहुत अच्छा रोल प्ले कर रहा है या हमारा मार्केट बहुत अच्छा चल रहा है। तो आपको नहीं लगता कि हमारे देश में बेरोजगारी कम होना चाहिए? ऑफ कोर्स होना चाहिए। तो बस ये इसका प्रैक्टिकल रीजन था कि जब इन्फ्लेशन बढ़ेगा तो किस तरीके से हम बोल सकते हैं कि हमारे देश में एम्प्लॉयमेंट भी बढ़ रही होगी, वेजेस लोगों को मिल रही होगी, कंजम्पशन बढ़ रहा होगा, डिमांड बढ़ रही होगी। क्लियर? और ये सब क्यों हो रहा है? क्योंकि हमारे देश में मनी सप्लाई बढ़ रहा है, और मनी सप्लाई ही किसका कारण होता है? इन्फ्लेशन का। तो हमने ये तो समझ लिया कि इन्फ्लेशन जब बढ़ेगा तो किस तरीके से हमारे देश में बेरोजगारी कम हो जाएगी। और अब इसका बिल्कुल विपरीत अगर हम देखें, इन्फ्लेशन को कम करके देख लो, इन्फ्लेशन का कम होना मतलब क्या? लोगों के पास पैसे नहीं है, पैसे ना होना इसका मतलब मैं वेजेस बोल सकता हूं कि कम हो गई या खत्म हो गई। वेजेस कम होना खत्म होने का क्या मतलब है? मैं बोल सकता हूं कि लोगों की एम्प्लॉयमेंट छिन गई या कम हो गई। अगर एम्प्लॉयमेंट कम हो गई, वेजेस कम हो गई, तो क्या मैं बोल सकता हूं कि लोगों ने कंजम्पशन कम कर दिया? क्या मैं बोल सकता हूं कंजम्पशन कम करने से कि डिमांड हमारे मार्केट में कम हो गई? तो यहां पे आप देख पा रहे हो कि इन्फ्लेशन कम होने से एक तरीके से आप ये समझ सकते हो कि हमारे मार्केट में जो मनी सप्लाई है वो क्या हो गया, वो कम हो गया। या फिर हमारी जो जीडीपी की ग्रोथ रेट है, इसको आप ऐसा भी समझ सकते हो कि हमारी जीडीपी ग्रोथ रेट या तो स्टेगनेंट हो गई होगी या कम हो रही होगी। तो इस तरीके से आप बोल सकते हो कि अगर इन्फ्लेशन कम हुआ तो ये सारी सिचुएशन परसिस्ट करेंगी, और अगर ये सारी सिचुएशन परसिस्ट करेंगी तो देखो आपने तो खुद ही आंसर दे दिया, एम्प्लॉयमेंट कम होना। एम्प्लॉयमेंट कम होने का क्या मतलब होता है? अनएम्प्लॉयमेंट का बढ़ जाना। तो जैसे ही इन्फ्लेशन कम हुआ अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ गई। इस तरीके से बहुत आसानी से आपने समझा कि phillips curve क्या होता है और phillips curve हमें किस तरीके की इनवर्स रिलेशनशिप बताने की कोशिश करता है बिटवीन इन्फ्लेशन एंड अनएम्प्लॉयमेंट। मैं उम्मीद करता हूं मैं आपको phillips curve बहुत अच्छे से समझा पाया हूं। So now let's move on to the next concept जिसको हम stagflation के नाम से पढ़ेंगे। सबसे पहले stagflation को समझाने के पहले आप ये समझ लो कि it was made up of two words. सबसे पहला वर्ड है स्टैग्नेशन और दूसरा वर्ड हमारा फिर से इन्फ्लेशन। अब ये क्या होता है? हाँ, सबसे पहले स्टैग्नेशन समझ लेते हैं। अब हम लोग एनवायरमेंट में भी पढ़ते हैं स्टैग्नेंट वाटर, इसका क्या मतलब होता है? रुका हुआ पानी। तो क्योंकि हम अभी इकोनॉमी पढ़ रहे हैं तो यहाँ पे पानी तो बोल नहीं सकते, तो हम बोल देते हैं इकोनॉमी, रुकी हुई इकोनॉमी। अब ये रुकी हुई इकोनॉमी क्या होती है? मतलब सब स्टैचू हो जाते हैं क्या? नहीं।
रुकी हुई इकोनॉमी का मतलब होता है, स्टैग्नेंट इकोनॉमी का मतलब होता है कि आपके यहाँ पे जो ग्रोथ हो रही थी, किसकी ग्रोथ? जीडीपी की ग्रोथ, वो कांस्टेंट हो गई है। कांस्टेंट या फिर स्टैग्नेंट मतलब ठहराव आ गया है उसमें, वो बढ़ नहीं रही है। इस तरीके की चीज को आप स्टैग्नेंट इकोनॉमी बोलते हो। उम्मीद करता हूं आप समझ पा रहे हो। और इन्फ्लेशन तो वही रहेगा, general increase in price of goods and services. तो चलिए हमने ये समझ लिया, मगर ये तो पूरी विपरीत बात हो गई। अभी तक तो मैं आपको समझा रहा था कि इन्फ्लेशन जैसे जैसे बढ़ेगा हमारे यहां जो अनएम्प्लॉयमेंट है वो कम हो जाएगी। यही तो हमने देखा था ना इनवर्स रिलेशनशिप में, अभी phillips curve जब हम पढ़ रहे थे। मगर यहां पे हम एक ऐसी कंडीशन को देखेंगे जब इन्फ्लेशन जो है हमारा वो जब बढ़ेगा तो अनएम्प्लॉयमेंट जो है वो भी इसके साथ बढ़ जाएगी। अब आप बोलोगे कि आप ही पहली चीज बोल रहे हो कि ऐसा होगा, आप ही बोल रहे हो कि ऐसा होगा, होगा क्या? एक्चुअली में दोनों हो सकते हैं। जो सेकंड कंडीशन की हम बात करने जा रहे हैं दोस्तों, that is stagflation, ये एक तरीके की एक्सेप्शनल सिचुएशन है। मैं फिर रिपीट कर रहा हूं, जो हम स्टैगफ्लेशन के बारे में बात करने की कोशिश करने वाले हैं अभी और समझने वाले हैं कि इन्फ्लेशन अगर बढ़ जाए तो क्या उसके साथ में अनएम्प्लॉयमेंट, बेरोजगारी भी बढ़ सकती है, जो कि नहीं होना चाहिए। तो हाँ, ऐसा हो सकता है और बहुत बार ऐसा हुआ है। ये एक एक्सेप्शनल सिचुएशन है जिसको स्टैगफ्लेशन नाम दिया गया है। तो जैसा कि अगर आपने नोटिस किया हो दोस्तों, नहीं किया तो मैं वापस बताता हूं, ध्यान से देखो ये कर्व कैसा जा रहा है। एग्जैक्टली ये कर्व जा रहा है ऐसा। वहीं ध्यान से अब इस कर्व को देखो, ये कैसा जा रहा है, ये उसका उल्टा जा रहा है। मतलब कि एक कर्व ऐसा है और एक कर्व ऐसा है। ये ऐसे वाले कर्व को स्टैगफ्लेशन हम बोल रहे हैं। तो यहां पे आपको ये शोकेस करने की कोशिश की गई है कि देखो यहाँ पे अगर इन्फ्लेशन 10% है तो यहाँ पे अनएम्प्लॉयमेंट मतलब कि बेरोजगारी भी 10% है। अब ये कैसे पॉसिबल है? क्योंकि आपके दिमाग में सबसे पहली चीज ये आनी चाहिए इस कर्व को देखते हुए कि जैसा मैंने आपको बताया था कि इन्फ्लेशन अगर बढ़ रहा है इसका मतलब मनी सप्लाई बढ़ रहा है, और अगर मनी सप्लाई बढ़ रहा है तो आपका सवाल होगा कि एम्प्लॉयमेंट तो जनरेट हो ही रही होगी ना, क्योंकि वेजेस, कंजम्पशन ये तो हम देख ही चुके हैं पैटर्न। तो फिर जब एम्प्लॉयमेंट बढ़ रही है तो मैं यहां पे कैसे बोल सकता हूं कि अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ रही है, मतलब बेरोजगारी बढ़ रही है, बेरोजगारी तो कम होना चाहिए। हाँ, अब इसके बारे में हम लोग समझने की कोशिश करते हैं। तो दोस्तों कभी-कभी इकोनॉमी में होता क्या है कि लोगों के हाथ में खर्च करने के लिए जो पैसा है वो तो बहुत ज्यादा हो जाता है, इसका मतलब जो मनी सप्लाई है वो बढ़ जाती है। एग्जाम्पल के तौर पे जैसे मान लो हमारी सरकार भी, आपको पता होगा, बहुत सारा पैसा लोगों को देती है in the form of subsidies. आपने सुना होगा जन धन आधार योजना के बारे में, जिसमें हमारी सरकार ने नो फ्रिल अकाउंट लोगों के खुलवाए और उनमें ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी दी दस दस हजार रुपए तक।
तो ये जो चीजें हैं, इन कारणों से होता क्या है कि आपके देश में जो लोगों के पास खर्च करने के लिए पैसा, जिसके थ्रू वो कंजम्पशन को बढ़ा पाएंगे, डिमांड जनरेट कर पाएंगे, वो पैसा तो अवेलेबल हो जाता है, मगर उसके प्रपोर्शन में मार्केट में एम्प्लॉयमेंट जनरेट नहीं होती। अब ऐसा क्यों होता होगा? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि आपकी जो इकोनॉमी है उसके जो सेंटिमेंट्स हैं वो कभी-कभी खराब हो जाते हैं, या जो मार्केट से इन्वेस्टमेंट्स हैं, या मैं कहूं जो मार्केट के इन्वेस्टर्स हैं, उनको मार्केट में विश्वास नहीं रहता, तो वो फर्दर इन्वेस्टमेंट्स नहीं करते। जब ऐसी कंडीशन आ जाती है किसी देश में कि इन्वेस्टर्स इन्वेस्ट करना बंद कर दें ड्यू टू मार्केट सेंटिमेंट्स, तो क्या होगा? क्या नए एम्प्लॉयमेंट जनरेशन होगा? नहीं। मगर क्या आपका इन्फ्लेशन बढ़ सकता है? हाँ, अगर गवर्नमेंट सब्सिडीज देने लग जाए बहुत सारी लोगों को, जैसा मैंने बताया जनधन आधार का एग्जांपल लेके, जैसा मैंने आपको अभी बताया बहुत सारी सब्सिडीज हम देते हैं, तो हमारा कंजम्पशन बढ़ जाएगा, डिमांड बढ़ जाएगी, लोगों के हाथ में पैसा बढ़ जाएगा, तो इन्फ्लेशन तो बढ़ जाएगा मनी सप्लाई बढ़ने के कारण, मगर हमारे देश में एम्प्लॉयमेंट जनरेट नहीं हो पाएगी क्योंकि हमारी जो इकोनॉमी है वो स्टैग्नेंट हो गई है, उसमें ठहराव आ गया है। तो इस कारण से मैं फिर रिपीट कर रहा हूं, मैंने पहले भी आपको दो बार बताया है कि it is an exceptional situation, और क्योंकि दोस्तों ये एक एक्सेप्शनल सिचुएशन है, ये ज्यादा टफ सिचुएशन है गवर्नमेंट के लिए। मैं आपको बताता हूं ऐसा क्यों बोल रहा हूं मैं। ऐसा इसलिए क्योंकि अगर आपकी इकोनॉमी स्लो डाउन से गुजर रही होती, लेट सपोजेडली स्लो डाउन का मतलब क्या होता है कि आपकी जीडीपी ग्रोथ रेट कम हो रही है, तो जीडीपी ग्रोथ रेट कम होना बहुत ज्यादा टेंशन वाली बात नहीं होती गवर्नमेंट के लिए, क्योंकि गवर्नमेंट को पता है कि हमको कुछ भी नहीं करना है, मार्केट में सिर्फ मनी सप्लाई बढ़ाना है, इकोनॉमी वापस से बूम की पोजीशन में चली जाएगी। मगर यहां तो उल्टी चीज हो जाएगी। यहां उल्टी चीज इसलिए हो जाएगी क्योंकि इन्फ्लेशन तो ऑलरेडी बढ़ा हुआ है। अगर गवर्नमेंट ने यह गलती कर दी कि गवर्नमेंट ने अपनी तरफ से सब्सिडीज दे के मनी सप्लाई को बढ़ाने की कोशिश करी, तो ये तो इन्फ्लेशन को और ज्यादा बढ़ा देगा। मगर जरूरी नहीं है कि एम्प्लॉयमेंट को भी बढ़ाया जा सके। और आज की जो करंट सिचुएशन है वो यही है दोस्तों। आज की करंट सिचुएशन ये है कि हमारे जो इन्वेस्टर्स हैं उनके पास पैसा तो है इन्वेस्ट करने के लिए, but they are not willing to invest in the market due to market sentiments, क्योंकि उनको अभी नहीं लगता कि वो प्रॉफिट मेक कर सकते हैं बहुत ज्यादा। तो हमारे इन्वेस्टर्स क्या सोच रहे हैं कि यार जो भी पैसा है चुपचाप रख के बैठे रहो। अब हमारी सरकार क्या करने की कोशिश कर रही है? हमारी सरकार ग्राउंड लेवल पे एमजी नरेगा के थ्रू लोगों को एम्प्लॉयमेंट दे के कोशिश कर रही है कि लोगों के हाथ में परचेसिंग पावर बढ़ाई जाए, लोगों के हाथ में पैसा दिया जाए। मगर लोगों के हाथ में पैसा देने के बाद भी क्योंकि हमारी सरकार ने सोचा था कि लोगों के हाथ में पैसा आएगा तो ये लोग डिमांड जनरेट करेंगे, डिमांड जनरेट होगी तो ये इन्वेस्टर से सोचेंगे कि यार डिमांड आ रही नीचे से, अब पैसा खर्च कर सकते हैं, अब इन्वेस्ट कर सकते हैं। हमारी सरकार ने ये सोचा था, मगर ये इन्वेस्टर्स को अभी भी इस चीज में विश्वास नहीं है कि ये जो डिमांड है ये बहुत लंबे समय तक सस्टेन करेगी, तो ये इन्वेस्ट अभी भी नहीं कर रहे। तो अब आपने समझा क्या हुआ, एमजी नरेगा के थ्रू सरकार ने जो नौकरियां दी, लोगों के हाथ में पैसा आ गया, मतलब कि मनी सप्लाई बढ़ गया, मतलब कि इन्फ्लेशन बढ़ गया, मगर इन्वेस्टर्स को अभी भी बिलीव नहीं है तो वो इन्वेस्ट नहीं कर रहे। इसका मतलब एम्प्लॉयमेंट जनरेट हुई क्या? नहीं। तो ये आपने सिचुएशन बहुत तरीके से मैंने आपको समझाने की कोशिश करी दोस्तों कि किस तरीके से ऐसा हो सकता है और होता है कि इन्फ्लेशन भी बढ़ जाए और अनएम्प्लॉयमेंट भी उसके प्रपोर्शन में बढ़ जाए। तो उम्मीद करता हूं मैं दोनों ही कॉन्सेप्ट को आपको समझा पाया हूं, क्योंकि अब मैं आपको एक बहुत ही ट्रिकी कॉन्सेप्ट पे लेके चल रहा हूं, डेट इज नायरू। और सबको रिकमेंड करूंगा कि इस वीडियो को कम से कम आप दो से तीन बार देख, देखिएगा अगर आपको कॉन्सेप्ट क्लियर करना है तो। तो सबसे पहले तो इसको फुल फॉर्म ही लिख लेते हैं, नॉन एक्सेलरेटिंग। अब जो साइंस बैकग्राउंड से बिलोंग करते हैं उनके लिए तो एक्सेलरेशन कोई बहुत ज्यादा टफ वर्ड है नहीं, मगर जो नॉन साइंस बैकग्राउंड के स्टूडेंट्स हैं मैं उनके लिए बहुत इलेबोरेटली समझाने वाला हूं अभी। तो अभी तो आप सिर्फ फुल फॉर्म पे ध्यान दो। तो non accelerating inflation rate of unemployment, clear, non accelerating inflation rate of unemployment, ये होता है फुल फॉर्म नायरू का। अब ये क्या बोलता है दोस्तों, ये बहुत ही आसान सी बात बोलता है। पहले इस कॉन्सेप्ट को समझाता हूं मैं और फिर ये एक्सेलरेशन, इन्फ्लेशन रेट ये क्या होते हैं और अनएम्प्लॉयमेंट से कैसे रिलेटेड है ये बताऊंगा आपको। सबसे पहले एक चीज समझने की कोशिश करो कि ये जो ब्लू वाली चीज हम लोग देख रहे हैं, आप ये मान के चलो कि ये हमारी अनएम्प्लॉयमेंट है, मतलब कि ये ब्लू बार से मैंने आपको समझाने की कोशिश करी है कि हमारे देश में बेरोजगारी कितनी है, और ये जो ब्लैक है बार, इसको आप समझने की कोशिश करो एज इन्फ्लेशन या फिर मान लो। अब बेसिकली होता क्या है, एक कॉन्सेप्ट आप ये समझो कि अनएम्प्लॉयमेंट एक लेवल से ज्यादा कम हम नहीं कर सकते हमारे देश में, क्योंकि जब मैंने आपको यह बताया कि हमारे देश में इन्फ्लेशन अगर बढ़ेगा तो अनएम्प्लॉयमेंट कम हो जाएगी, तो आपका यह जवाब हो सकता था कि इस हिसाब से इन्फ्लेशन को कर दो 20-25%, हमको क्या दिक्कत है, बस अनएम्प्लॉयमेंट 0% कर दो आप, क्योंकि दिमाग तो यही चलता है ना हमारा। तो ये क्या कंडीशन हम अचीव कर सकते हैं? कभी भी नहीं।
अब ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए है कि अगर मैं एक लेवल ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट से ज्यादा कम करने की कोशिश करूंगा तो यह देखा जाता है कि मेरा जो इन्फ्लेशन का रेट है, जो इन्फ्लेशन बढ़ने का दर है, वो बहुत ज्यादा एब्रप्टली बढ़ने लग जाएगा। और इसी कारण से दोस्तों यहां पे non accelerating inflation rate use किया गया है। अब ये क्या होता है मैं आपको ये समझाने की कोशिश करता हूं। एक्सेलरेशन क्या होता है पहले तो ये समझो। जैसे मान लो कि आपके पास ये गाड़ी है, ठीक है, जब आप गाड़ी में स्पीड देते हो एकदम से, राइट, और बुलेट वुलेट वाले तो समझ ही गए होंगे, तो एकदम से जो एक्सेलरेशन आता है उसमें, तो ये क्या होता है, इस तरीके से इसको इन्फ्लेशन में भी आप समझ सकते हो कि एकदम से झटका लगा इन्फ्लेशन को और इन्फ्लेशन का रेट, इन्फ्लेशन की दर एकदम से बढ़ गई। बात समझ में आया? तो बस जब मैं एक लेवल ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट से नीचे करने की कोशिश करूंगा तो ये जो इन्फ्लेशन का रेट है ये बहुत ज्यादा तेजी से बढ़ने लग जाएगा। बात समझ में आई? तो नायरू क्या होती है? नायरू का कॉन्सेप्ट ये है, ये हमको एक ऐसा स्टेबल सिचुएशन या ऐसा स्टेबल इन्फ्लेशन रेट बताता है, ऑप्टिमल है हमारी इकोनॉमी के लिए, जहां पे अनएम्प्लॉयमेंट सबसे कम रहेगी। वापस से रिपीट करता हूं, नायरू एक ऐसा कॉन्सेप्ट है जो हमको एक ऑप्टिमल कंडीशन बताता है। यह ऑप्टिमल कंडीशन हमें यह बताता है कि आप जो है अपना इन्फ्लेशन रेट, जैसे एग्जांपल के तौर पे हम रख के चलते हैं हमारे यहाँ पे 2 से 6%, तो ये एक ऐसा ऑप्टिमल सिचुएशन हमें बताता है कि अपना इन्फ्लेशन रेट आप 2 से 6% रखो, जिससे आपकी अनएम्प्लॉयमेंट जो है वो करीब करीब 15% रहेगी पूरी इकोनॉमी में। और वो बोलता है कि ये ऑप्टिमल सिचुएशन है। अगर आपने ये गलती करी कि 15% अनएम्प्लॉयमेंट से भी नीचे करने की कोशिश करी तो आपका इन्फ्लेशन जो है वो हो सकता है 30% हो जाए। तो क्या आप ऐसा चाहोगे? नहीं। क्यों? क्योंकि हम हमेशा चाहते हैं कि ऑप्टिमल सिचुएशन में हम लोग रहें। हमको ऐसा नहीं चाहिए कि इन्फ्लेशन 30% हो गया और अनएम्प्लॉयमेंट जो है वो 2% पे आ गई। क्योंकि आप ये सोचो कि अगर इन्फ्लेशन 30% चला गया तो पूरी जनता इतने इन्फ्लेशन रेट पे क्या सस्टेन, क्या जिंदगी गुजार सकती है? बिल्कुल भी नहीं। इस कारण से हम हमेशा एक ऑप्टिमल या स्टेबल सिचुएशन की डिमांड रखते हैं और ये नायरू हमें बताता है ऐसी stable situation in the form of non accelerating inflation rate, ऐसा इन्फ्लेशन रेट जो एक्सेलरेट ना करे, मतलब कि स्टेबल रहे और अनएम्प्लॉयमेंट सबसे कम रहे उस इन्फ्लेशन रेट पे। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि मैं आपको इस कॉन्सेप्ट को बहुत अच्छे से डिलीवर कर पाया हूं इन तीनों ही टर्मिनोलॉजीज को। अगर हाँ, कमेंट में जरूर बताना how you like this video. If you have any doubt related to this topic, feel free to ask in the comment. Stay tuned with me for the future lectures. In the end, as I always say, keep shining, have a good day.